MA final subject का नाम है sociology और पेपर टू इसका नाम है PERSPECTIVES ON INDIAN SOCIETY, question answer twelve. और यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन आंसर ट्वेल्व। तो क्वेश्चन आंसर यहाँ पे क्वेश्चन है, यहाँ पे ट्वेल्व का, बारहवां क्वेश्चन है, समकालीन भारतीय समाज के विशिष्ट लक्षणों और संरूपण की विस्तार से व्याख्या कीजिए। तो इसका आंसर देखते हैं यहाँ पे, भारतीय समाज का परंपरागत दार्शनिक अथवा शास्त्रीय आधार पर किया गया चित्रण इसके समकालीन अथवा आधुनिक स्वरूप को स्पष्ट करने में सहायक नहीं है। समय के साथ साथ भारतीय समाज के परंपरागत आधारों, मुख्यतया दार्शनिक एवं संरचनात्मक आधारों में हुए अनेक परिवर्तनों के परिणामस्वरूप समकालीन भारतीय समाज में कुछ ऐसे विशिष्ट लक्षण विकसित हुए हैं जो अब इसकी पहचान बन गए हैं। इन लक्षणों का उल्लेख धार्मिक ग्रंथों में नहीं मिलता है जो अब इसकी पहचान बन गए हैं। इन लक्षणों का उल्लेख धार्मिक ग्रंथों में नहीं मिलता है। ये लक्षण क्षेत्राधारित तथ्यों पर आधारित हैं तथा समकालीन भारतीय समाज का चित्रण आदर्शात्मक रूप में न कर तथ्यात्मक रूप में करने का प्रयास करते हैं, अर्थात भारतीय समाज जैसा आज है उसी की व्याख्या से संबंधित है। नेक्स्ट हेडिंग है यहाँ पे समकालीन भारतीय समाज के प्रमुख लक्षण संरूपण। समकालीन भारतीय समाज को प्रमुख लक्षणों अथवा स्वरूपों के आधार के निम्नलिखित शीर्षकों के अंतर्गत स्पष्ट किया जा सकता है। हेडिंग नंबर वन है संयुक्त परिवार के साथ साथ एकाकी परिवारों का प्रचलन। भारतीय समाज का आधुनिक लक्षण संयुक्त एवं एकाकी परिवार का एक साथ पाया जाना है। परंपरागत रूप में संयुक्त परिवार को एक आदर्श व्यवस्था के रूप में स्वीकार किया गया है। इरावती कर्वे के अनुसार एक संयुक्त परिवार उन व्यक्तियों का समूह है जो सामान्यतया एक भवन में रहते हैं, जो एक रसोई में पका हुआ भोजन खाते हैं, जो सामान्य संपत्ति के स्वामी होते हैं और जो किसी न किसी प्रकार से एक दूसरे के रक्त संबंधी हैं। यह एक ऐसी आदर्श प्रणाली रही है जिसमें परिवार के सभी सदस्य अपने सामाजिक कर्तव्यों का पालन एक साथ करते हैं। उदाहरणार्थ विवाह के समय, जन्म के समय, मृत्यु के समय या अन्य ऐसे ही किन्हीं और अवसरों पर सभी अपने अपने अधिकारों और कर्तव्यों का ध्यान रखते हैं। परिवार के सभी सदस्य कर्तव्य बोध के सूत्र में बंधे होने के फलस्वरूप एकता के सूत्र में बंधे रहते हैं। संयुक्त परिवार पद्धति में बच्चों का उचित पालन पोषण हो जाता है तथा उनका समाजीकरण भी ठीक प्रकार बड़ों के लिए मनोरंजन का भी एक साधन है।
यह केवल बच्चों तथा वृद्धों, अपंग, बीमार और असहाय जैसे विधवा स्त्री आदि के लिए भी हर प्रकार की सामाजिक, मानसिक तथा आर्थिक सुरक्षा प्रदान करता है। संयुक्त परिवार ने सदैव विपत्तियों के विरुद्ध सामाजिक बीमे का कार्य किया है तथा किसी भी दुर्घटना या आकस्मिक विपत्ति के समय परिवार का कोई भी सदस्य स्वयं को असहाय अनुभव नहीं करता है। यह सामाजिक निमंत्रण तथा व्यक्तित्व के विकास की दृष्टि से भी एक आदर्श व्यवस्था है जो जो संस्कृति की रक्षा तथा इसके हस्तांतरण में महत्वपूर्ण स्थान रखती है। आधुनिक भारतीय समाज में संयुक्त परिवार के स्वरूप में महत्वपूर्ण परिवर्तन हो रहे हैं। संयुक्त परिवारों का प्रकार्यात्मक महत्व समाप्त होता जा रहा है तथा इनका स्थान एकाकी परिवार लेते जा रहे हैं। भारतीय समाज में शिक्षा के प्रचार एवं प्रसार, नौकरियों के अवसरों एवं सामाजिक गतिशीलता में वृद्धि के परिणामस्वरूप एकाकी परिवार की संख्या में काफ़ी वृद्धि हुई है। संयुक्त परिवार के लगभग सभी कार्यों को द्वितीयक समितियाँ करने लगी हैं, जिससे इसका महत्व कम हुआ है। ग्रामीण समाज में संयुक्त परिवार आज भी इसलिए अधिक पाए जाते हैं क्योंकि ग्रामवासी कृषि व्यवसाय पर आधारित हैं तथा यह एक ऐसा व्यवसाय है जिसमें अधिक से अधिक व्यवसाय पर व्यक्तियों की आवश्यकता होती है। पढ़े लिखे नौकरी पेशा लोगों का रुझान एकाकी परिवारों की ओर अधिक है। नेक्स्ट हेडिंग है यहाँ पे विवाह के विभिन्न स्वरूपों का प्रचलन। भारतीय समाज के अंतर्गत विवाह के विभिन्न स्वरूपों को स्वीकार किया गया है, जैसे एक विवाह तथा बहुविवाह। यह सत्य है कि आदर्श विवाह के रूप में तथा कानूनी रूप से आज एक विवाह को ही स्वीकार किया गया है, परंतु एक लंबे काल तथा बहु बहुपत्नीत्व का प्रचलन रहा है। आज भी अनेक जनजातियों समूहों का प्रचलन है। परंपरागत भारतीयों के रूप में स्वीकार किया जाता रहा है तथा शास्त्रों में हिंदू विवाह के आठ परंपरागत स्वरूपों का उल्लेख मिलता है। हेडिंग नंबर थ्री है यहाँ पे पितृसत्तात्मक परिवारों की प्रधानता। संसार में दो प्रकार के परिवार पाए जाते हैं, पितृसत्तात्मक परिवार तथा मातृसत्तात्मक परिवार। पितृसत्तात्मक परिवार में पिता की प्रधानता रहती है, तथापि मातृसत्तात्मक परिवार में माता की प्रधानता रहती है। यद्यपि भारत में दोनों प्रकार के परिवार पाए जाते हैं, तथापि प्रधानता पितृसत्तात्मक परिवारों की ही है। मातृसत्तात्मक परिवार केवल मालाबार, ट्रावनकोर, कोचीन के नगरों में तथा असोम में खासी, सिनरोग, गारो आदि जनजातियों में पाए जाते हैं। पितृवंशीय परिवार मुख्यतः पितृसत्तात्मक, जिसमें सत्ता पिता के हाथों में होती है, तथा पितृस्थानीय, जिसमें कन्या विवाह के पश्चात वर के घर आती है, भी होते हैं। जबकि मातृवंशीय परिवार मातृसत्तात्मक तथा मातृस्थानीय भी होते हैं। हेडिंग नंबर फोर्थ है यहाँ पे ग्राम्य और कृषि समाज की प्रधानता। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की अड़सठ पॉइंट एट फोर परसेंट जनता ग्राम में निवास करती है।
जिसका मुख्य व्यवसाय कृषि है। यद्यपि नगरीकरण की प्रक्रिया भी तीव्र गति से हो रही है, तथापि भारतीय समाज में आज भी ग्राम्य कृषि समाज की प्रधानता है। आज भी हम यह कह सकते हैं कि भारत गाँव का देश है और कृषि यहाँ के लोगों का मुख्य व्यवसाय है। हेडिंग नंबर फाइव है यहाँ पे सामाजिक प्रथाओं व परंपराओं की बहुरूपता। यदि संपूर्ण भारत की सामाजिक प्रथाओं व परंपराओं का अध्ययन किया जाए तो हमें ज्ञात होगा कि रीति रिवाजों, प्रथाओं और परंपराओं में पर्याप्त भिन्नता है। देश के विभिन्न भागों में विविध प्रकार की प्रथाएँ एवं परंपराएँ प्रचलित हैं तथा कोई तथा कई बार वे एक दूसरे की विरोधी भी होती हैं। ये सामाजिक प्रथाएँ व परंपराएँ भारतीय जीवन में पाई जाने वाली भाग्यवादिता के लिए उत्तरदायी रही हैं। हेडिंग नंबर सिक्स है यहाँ पे लौकिकरण या धर्मनिरपेक्षीकरण। समकालीन भारतीय समाज की प्रमुख विशेषता लौकिकरण है। परंपरागत रूप से भारत धर्म की प्रधानता वाला देश है। ब्रिटिश शासनकाल में पश्चिमीकरण एवं आधुनिकीकरण की प्रक्रियाओं के कारण सामाजिक कुरीतियाँ जो कि धार्मिक विचारों से संबंधित थीं, जैसे बाल विवाह, सती प्रथा, मानव बलि, कन्यावध, विधवा पुनर्विवाह निषेध आदि को समाप्त करने के लिए धार्मिक मान्यताओं की प्रतिक्रिया के परिणामस्वरूप एक विरोधी आंदोलन शुरू हुआ। साथ ही राजनीतिक जागरूकता तथा विज्ञान के बढ़ते हुए महत्व के कारण भारत में लौकिकरण की शुरुआत हुई। यह प्रक्रिया तभी से समाज में निरंतर होती चली आ रही है। लौकिकरण का अर्थ लौकिक विचारधारा के महत्व में वृद्धि होना है। लौकिकरण में धार्मिक व अन्य पक्ष एक दूसरे से पृथक हो जाते हैं तथा लोगों के चिंतन में तर्क की प्रधानता हो जाती है। एम एन श्रीनिवास के अनुसार लौकिकरण शब्द से तात्पर्य है कि जो कुछ पहले धार्मिक माना जाता था, अब वह वैसा नहीं माना जा रहा है और उसका तात्पर्य विभेदीकरण की एक प्रक्रिया से भी है, जो कि समाज के विभिन्न पहलुओं, आर्थिक, राजनीतिक, कानूनी और नैतिक के प्रति संबंध में अधिक से अधिक पृथक होने में दिखाई पड़ते हैं। भारत में लौकिकरण शब्द का प्रयोग दो अर्थों में किया जाता है। प्रथम, सभी धर्मों की समानता के लिए तथा द्वितीय, इसमें निहित विभेदीकरण की प्रक्रिया के लिए, इस जिसके परिणामस्वरूप समाज के विभिन्न पक्ष आर्थिक, राजनीतिक, वैधानिक तथा नैतिक एक दूसरे के मामले अधिकाधिक सचेत हो जाते हैं। चर्च एवं राज्य में अंतर तथा धर्मनिरपेक्ष राज्य की भारतीय अवधारणा दोनों में ही ऐसे विभेदीकरण के अस्तित्व की स्वीकृति निहित है। भारत में लौकिकरण ने भारतीय समाज की संरचना में भारी परिवर्तन किया है। इसके परिणामस्वरूप भारत में तार्किकता तथा वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास हुआ है। लौकिकरण में बुद्धिवाद अथवा विवेकशीलता को अधिक महत्व दिया जाता है। प्रत्येक घटना की व्याख्या तर्क एवं कार्य कारण संबंधों के आधार पर की जाती है।
रूढ़ियों और अंधविश्वासों का स्थान तार्किकता ले लेती है। बुद्धिवाद का लक्ष्य सामाजिक व्यवहारों को तर्क व बुद्धि के सिद्धांत के अनुसार नियमित करना एवं तर्कहीन बातों को समाप्त करना है। हेडिंग नंबर सेवन है यहाँ पे आधुनिकीकरण की ओर अग्रसर। समकालीन भारतीय समाज समाज आधुनिकता की ओर अग्रसर है। आधुनिकीकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा पूर्व आधुनिक समाज आधुनिक समाजों में परिवर्तित होते हैं। इसमें आर्थिक संबद्धता, राजनीतिक स्थायित्व, वैज्ञानिक तथा तार्किकता वाला दृष्टिकोण तथा भारत में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया का प्रारंभ ब्रिटेन के साथ हमारे संपर्कों का परिणाम है। अंग्रेजों द्वारा भारत पर विजय की प्रक्रिया लगभग एक शताब्दी तक चलती रही। स्वाभाविक था कि वे अपने साम्राज्य की स्थापना के लिए और फिर उसे बनाए रखने के लिए कुछ नई तकनीकी और संरचनाओं का भारतीय धरा पर आरोपण करते, वही हुआ भी। उत्पादन में नई मशीनी तकनीकी, व्यापार के नई बाजार प्रणाली, यातायात और संचार के साधनों का विकास, कर्मचारी तंत्र पर आधारित सिविल सेवा का अखिल भारतीय स्वरूप, औपचारिक और लिखित कानून की स्थापना, आधुनिक सैन्य संगठन, संगठित व प्रशिक्षित पृथक न्यायिक व्यवस्था और आधुनिक औपचारिक शिक्षा व्यवस्था वे महत्वपूर्ण कदम हैं जिन्होंने आधुनिकीकरण के लिए आवश्यक पृष्ठभूमि तैयार की। नेक्स्ट हेडिंग नंबर आठ है यहाँ पे बढ़ती हुई सामाजिक गतिशीलता। बढ़ती हुई सामाजिक गतिशीलता समकालीन भारतीय समाज की एक प्रमुख विशेषता है। एम एन श्रीनिवास ने उचित ही लिखा है कि ब्रिटिश पूर्व भारतीय समाज परंपरागत समाज कहा जाता है, जो स्वभाव में हमें स्थिर दिखाई देता है, परंतु यदि और गहराई से अध्ययन किया जाए तो इस बात के पर्याप्त प्रमाण मिलते हैं कि इस परंपरागत संरचना में भी जातियों के लिए स्थानीय सोपानक्रम में ऊपर या नीचे गतिशीलता करने के अवसर विद्यमान थे। परंपरागत भारतीय समाज में विभिन्न जातियों में सेवाओं का विनिमय होने के कारण उनमें किसी भी प्रकार की प्रतियोगिता नहीं पाई जाती थी, परंतु ब्रिटिश शासनकाल में तथा स्वतंत्र भारत में विभिन्न जातियाँ सरकारी तथा गैर सरकारी नौकरियाँ प्राप्त करने के लिए परस्पर प्रतियोगिता करने लगी हैं। इससे भारतीय समाज की परंपरागत प्रकृति में परिवर्तन हुए तथा जाति के प्रमुख लक्षण बदलने लगे। इन परिवर्तनों की तलाश में नगरों तथा औद्योगिक केंद्रों की तरफ आने लगी तथा ग्रामवासी नौकरियों की तलाश में नगरों तथा औद्योगिक केंद्रों की तरफ आने लगे, क्योंकि इनमें ही नौकरियों के अधिक अवसर उपलब्ध थे। इस प्रकार औद्योगिकरण एवं नगरीकरण ने भी भारत में सामाजिक गतिशीलता को प्रोत्साहन दिया है। भारत में मुख्य रूप से निम्नांकित कारणों से गतिशीलता में वृद्धि हुई है। पॉइंट नंबर आ, आधुनिक शिक्षा। पॉइंट नंबर बा, नौकरी के नए नए अवसर तथा नवीन व्यवसाय। पॉइंट नंबर श, आवागमन तथा संचार साधनों में वृद्धि। पॉइंट नंबर द, सुदृढ़ प्रशासनिक ढांचे का गठन। पॉइंट नंबर चार, नगरीकरण तथा औद्योगिकरण। पॉइंट नंबर छः, आधुनिकीकरण की प्रक्रिया। पॉइंट नंबर जा, जनता में राजनीतिक चेतना की वृद्धि तथा पॉइंट नंबर झ, समाज सुधार आंदोलन।
स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों एवं अन्य पिछड़े वर्गों के लिए सरकार द्वारा प्रारंभ की गई विविध प्रकार की योजनाओं, जिनमें सरकारी पदों पर इनके आरक्षण की नीति भी सम्मिलित है, ने सामाजिक गतिशीलता में उत्तरोत्तर वृद्धि की है। इनसे निम्न जातियों में राजनीतिक चेतना बढ़ी है, भौगोलिक एवं सामाजिक गतिशीलता में वृद्धि हुई है तथा अब इन जातियों के लोग शिक्षा के महत्व को समझने लगे हैं। इसी के परिणामस्वरूप इनमें शिक्षा का प्रतिशत भी बढ़ता जा रहा है। यद्यपि उच्च जातियों की तुलना में निम्न जातियों में शिक्षा का स्तर अभी अपेक्षाकृत निम्न है। निम्न जातियों में सामाजिक गतिशीलता को प्रोत्साहन देने में शिक्षा तथा आरक्षण की नीति की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। हेडिंग नंबर नाइन, समानता, भ्रातृत्व एवं स्वतंत्रता संबंधी मूल्यों का प्रसार। समकालीन भारतीय समाज में समाज एवं स्वतंत्रता पर बल देने वाली संरचनाएँ विकसित हो रही हैं। वस्तुतः समकालीन भारत की एक प्रमुख उपलब्धि लिखित संविधान की रही है। ये संविधान विश्व में सबसे बड़ा लिखित संविधान है, जो भारत में धर्मनिरपेक्ष, सामाजिक आर्थिक न्याय, भ्रातृत्व एवं समानता व प्रजातांत्रिक लोकतंत्र की स्थापना की घोषणा करता है। भारत में सार्वभौमिक वर्चस्व मताधिकार पर आधारित संसदीय राजनीतिक प्रणाली को अपनाया गया है। यह राजनीतिक दलों के माध्यम से प्रतियोगी राजनीति का मार्ग प्रशस्त करती है। एक शक्तिशाली केंद्र की आधारशिला रखते हुए भी हमारा संविधान भारत के राज्यों के लिए संघात्मक स्वरूप प्रस्तुत करता है। समानता, भ्रातृत्व एवं एवं स्वतंत्रता जैसे मूल्यों को तभी प्रोत्साहन मिल सकता है जबकि समाज में समाज के निम्न वर्गों का सर्वांगीण विकास के समुचित अवसर उपलब्ध हो सके। इसलिए अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों तथा अन्य पिछड़े वर्गों के लिए उनके हितों की सुरक्षा और उनके विकास के लिए विशेष सुविधाएँ प्रदान करने का उत्तरदायित्व सरकार ने वहन किया है। इसके लिए अनेक रचनात्मक उपाय अपनाए गए हैं, जैसे संसद एवं विधानसभाओं में उनके प्रतिनिधित्व हेतु सुरक्षित स्थान, सरकारी सेवाओं में आरक्षण की सुविधा, शिक्षा संस्थाओं में आरक्षण तथा शिक्षण हेतु दी जाने वाली छात्रवृत्तियाँ आदि। इसी प्रकार इन कमज़ोर वर्गों को मकान बनाने, कुएँ बनवाने एवं नल लगाने तथा स्वरोजगार अपनाने के लिए भी वित्तीय सहायता उपलब्ध की जाती है। हेडिंग नंबर टेन है यहाँ पे, हेडिंग नंबर दस है, नवीन वर्ग संरचना का उदय। परंपरागत भारतीय समाज जाति पर आधारित ऊंच नीच वाला समाज रहा है। जातीय संरचना इतनी अधिक प्रबल रही है कि इसने आर्थिक आधार पर वर्गों को भी अपने नीचे दबाए रखा है तथा वर्ग संरचना को उभरने नहीं दिया है। समकालीन भारतीय समाज में आर्थिक आधार पर निर्मित वर्ग जातीय श्रेणियों से अलग होते हुए दिखाई देते हैं। स्वतंत्रता पश्चात भारत में सामंतवादी कृषक संरचना को समाप्त करने हेतु प्रयास प्रारंभ हुए। इस दिशा में सरकार द्वारा अनेक भूमि सुधार कार्यक्रम लागू किए गए। इन भूमि सुधार कार्यक्रमों का मुख्य उद्देश्य मध्यस्थों की समाप्ति, भूस्वामी काश्तकारों के संबंधों को निश्चित किराए द्वारा सुरक्षा देना, उच्चतम सीमा निर्धारण द्वारा भूमि का पुनर्वितरण करना तथा सहकारी कृषि का विकास करना था। इस दिशा में जमींदारी उन्मूलन अधिनियम तथा भूमि सुधारों से संबंधित अन्य अधिनियम सराहनीय प्रयास माने जाते हैं। इन प्रयासों के परिणामस्वरूप भारतीय कृषि रूपांतरण की स्थिति में है, जिसमें अर्धसामंतवादी व्यवस्था काफ़ी सीमा तक समाप्त हो गई है। जीवन निर्वाह पर आधारित कृषि व्यवस्था व्यापार एवं बाजार पर आधारित कृषि व्यवस्था में परिवर्तित हो गई है। यह उन क्षेत्रों में अधिक हुआ है जहाँ उत्पादन हेतु उन्नत तकनीकी का प्रयोग होता है। पिछले कुछ दशकों में आधुनिक उद्यमी कृषकों का एक ऐसा वर्ग विकसित होता जा रहा है जो अपनी भूमि पर कृषि किराए पर काम करने वाले श्रमिकों की सहायता से करता है तथा नवीन तकनीकी एवं उन्नत बीजों का भी प्रयोग करता है। इस वर्ग अधिकतर वे परिवार सम्मिलित हैं जो भूतपूर्व अर्ध सामंतवादी भूस्वामी, उधार देने वाले साहूकार एवं व्यापारी हैं। इनके द्वारा श्रमिकों के साथ व्यवहार आज भी जातिगत प्रतिमानों द्वारा प्रभावित है। कृषि श्रमिकों की संख्या निरंतर बढ़ती जा रही है। कम मजदूरी एवं बेरोजगारी के कारण ऐसे अनेक श्रमिक एक गाँव से दूसरे गाँव की ओर तथा गाँव से नगर की ओर रोजगार की तलाश में प्रवासन करने लगे हैं। नए स्थानों पर इन श्रमिकों के संबंध जातीय आधार पर निर्धारित नहीं होते। हेडिंग नंबर इलेवन यानी ग्यारह हेडिंग का नाम है यहाँ पे संस्कृतिकरण, पश्चिमीकरण तथा जातीय संरचना की कठोरता में कमी। समकालीन भारतीय समाज को सामाजिक परिवर्तन की अनेक प्रक्रियाओं प्रभावित कर रही हैं। इनमें से कुछ प्रक्रियाएँ तो आंतरिक हैं जैसे संस्कृतिकरण, जबकि कुछ अन्य बाहरी प्रक्रियाएँ हैं जैसे पश्चिमीकरण। संस्कृतिकरण भारतीय समाज में परिवर्तन की एक प्रमुख आंतरिक प्रक्रिया है। इसके माध्यम से निम्न जातियाँ उच्च जातियों के शास्त्रीय शास्त्रीय संस्कार व कर्मकांड अपनाकर सामाजिक संस्तरण में उच्च स्थान का दावा करती हैं। यह दावा तुरंत स्वीकार हो या ना हो, यह अलग बात है, लेकिन ब्राह्मणवादी कर्मकांडीय शास्त्रीय संस्कृति का इस माध्यम से सर्वव्यापीकरण तो होता ही है, जो पुरानी स्थिति में निश्चित बदलाव पैदा कर देता है। पहले ये कर्मकांड केवल उच्च जातियों तक ही सीमित थे, अब अनेक निम्न जातियाँ इस प्रक्रिया के माध्यम से अपना सामाजिक स्तर ऊँचा उठाने में सफल रही हैं। पिछले 200 वर्षों में विशेषतया अंग्रेजी सरकार के माध्यम से हम पश्चिम के ज्ञान, जीवनशैली, संस्कृति तथा यंत्र व तकनीकी से प्रभावित हो रहे हैं। इन्हीं परिवर्तनों के लिए पश्चिमीकरण शब्द का प्रयोग किया जाता है। पश्चिमीकरण की प्रक्रिया ने भी भारतीय समाज एवं संस्कृति को काफ़ी प्रभावित किया है तथा ये कहा जाता है कि शायद ही ऐसा कोई क्षेत्र पड़ा हो आज़ादी जिस पर इसका प्रभाव ना पड़ा हो। आज़ादी के बाद ये प्रभाव और भी अधिक बढ़ा है। यह सच है कि पहले उच्च जातियों में पश्चिमीकरण हुआ, लेकिन धीरे धीरे वह काफ़ी सीधे ही निम्न जातियाँ संस्कृतिकरण की असारता को समझकर पश्चिमीकरण को अंगीकृत कर लेती हैं। आज संपूर्ण भारतीय समाज पर पश्चिमीकरण का प्रभाव स्पष्टतया देखा जा सकता है। संस्कृतिकरण एवं पश्चिमीकरण की प्रक्रियाओं के परिणामस्वरूप परंपरागत कठोर जातीय संरचना में महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए हैं। समकालीन भारतीय समाज में जातीय संस्तरण का स्वरूप परिवर्तित होता जा रहा है। जाति का परंपरागत व्यवसाय से जो संबंध था वह समाप्त हो गया है। आज किसी भी जाति का व्यक्ति कोई भी व्यवसाय अपना सकता है। जातीय एकता में कमी हुई है तथा जातीय गुट उभरकर सामने आने आने लगे हैं। जातीय निषेधों में भी परिवर्तन हुए हैं तथा व्यवसाय, विवाह, खानपान तथा सहवास संबंधी निषेध प्रायः समाप्त हो गए हैं। निम्न जातियों की सामाजिक आर्थिक निर्योग्यताएँ समाप्त हो गई हैं तथा उनकी सामाजिक एवं आर्थिक स्थिति में सुधार हुआ है। भारतीय संविधान एवं कानून ने इस दिशा में विशेष योगदान दिया है। प्रेम विवाहों तथा अंतर्जातीय विवाहों के परिणामस्वरूप जाति की अंतर्विवाही की विशेषता समाप्त होती जा रही है। विभिन्न जातियों में सामाजिक दूरी निश्चित रूप से कम हुई है। उपयुक्त विवेचन से यह स्पष्ट हो जाता है कि आधुनिक भारतीय समाज का क्षेत्राधारित दृष्टिकोण द्वारा निर्मित पास पार्श्व चित्र भारतीय समाज के पुस्तकीय अथवा शास्त्रीय दृष्टिकोण द्वारा निर्मित पार्श्व चित्र से पूर्णतया भिन्न है। आधुनिक भारतीय समाज में वर्ण व्यवस्था, आश्रम व्यवस्था, पुरुषार्थ, ऋण संस्कार आदि संस्थागत आधारों पर इसका महत्व काफ़ी कम होता जा रहा है। नेक्स्ट है यहाँ पे हेडिंग है यहाँ पे ये भारतीय समाज के सांस्कृतिक एवं व्यवहारिक प्रतिमान। भारतीय समाज के संदर्भ में ये तथ्य अत्यंत महत्वपूर्ण है कि भारत एक बहुलवादी समाज है, इसलिए भारतीय समाज के सांस्कृतिक एवं व्यवहारिक प्रतिमान में विविधता पाई जाती है। विश्व के सभी प्रमुख धर्म भारत में विद्यमान हैं। एम एन श्रीनिवास ने भारतीय समाज की इस धार्मिक विविधता पर टिप्पणी करते हुए बहुत उचित लिखा है कि विभिन्न जातियों और जनजातियों के धर्म का अध्ययन विभिन्न तत्वों के को प्रकट करता है। इसके अनुसार भारतीय जनगणना में दस विभिन्न धार्मिक समूह भारत में विद्यमान बताए गए हैं। हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, पारसी यानी कि जरथुस्त्र धर्मावलंबी, इस्लाम, ईसाई, यहूदी, अन्य जनजातियों के धर्म तथा गैर जनजातियों के अन्य धर्म। वस्तुतः भारतीय समाज में भी सभी प्रमुख धर्मों के लोग अलग निवास करते हैं तथा वे अपनी धार्मिक विशेषताओं को बनाए रखने का प्रयास करते रहे हैं। हिंदू बहुसंख्यक तो हैं, परंतु वे बहुदेववादी होने के कारण बहुत से संप्रदायों और पंथों में विभाजित हैं। सभी धर्मों की अपनी अलग अलग उपासना विधि है, अलग परंपराएँ और प्रथाएँ हैं। यह अंतर रहन सहन और खान पान की व्यवस्था पर प्रतिबिंब के व्यवहार में भी स्पष्टता परिलक्षित होता है। जो विदेशी मूल के धर्म भारत में आए वे भी आज भारतीय समाज के अभिन्न अंग बन गए हैं। धार्मिक विविधता धर्म से संबंधित सांस्कृतिक एवं व्यवहारिक प्रतिमानों में भी अंतर पैदा कर देती है। उदाहरण के लिए इस्लाम धर्म के अनुयायी एक एकेश्वरवाद में विश्वास करते हैं, जबकि हिंदू धर्म के अनुयायी बहुईश्वरवाद में विश्वास रखते हैं। मुसलमानों में पाए जाने वाले संस्कार इस्लाम की मान्यताओं के अनुरूप हैं, जबकि हिंदुओं में पाए जाने वाले संस्कार हिंदुओं के धार्मिक ग्रंथों में प्रतिपादित आदर्शों पर आधारित हैं। इसी प्रकार जैनियों एवं बौद्ध धर्मों के अनुयायियों के विश्वास एवं संस्कार क्रमशः जैन एवं बौद्ध धर्म की मान्यताओं पर आधारित हैं। ईसाइयों के विश्वास एवं मान्यताएँ इसी धर्म के कैथोलिक एवं प्रोटेस्टेंट संप्रदायों के अनुरूप हैं। विवाह की दृष्टि से संस्कारों की भिन्नता है। हिंदू में विवाह एक धार्मिक संस्कार है तो मुसलमानों में यह सामाजिक समझौता माना जाता है। हिंदुओं में कानूनी रूप से एक विवाह का प्रावधान है तो मुसलमानों में कानूनी रूप से बहुपत्नी प्रथा को मान्यता प्राप्त है। मुसलमानों एवं ईसाइयों में विवाह विच्छेद अपेक्षाकृत सरल है, जबकि हिंदुओं में इसकी प्रक्रिया काफ़ी जटिल है। धार्मिक विविधता खान पान, पहनावे एवं व्यवहार में भिन्नता को भी प्रोत्साहन देती है। उदाहरण के लिए भोजन शाकाहारी होना चाहिए या मांसाहारी, यह काफ़ी सीमा तक धार्मिक मान्यताओं एवं आदर्शों द्वारा निर्धारित होता है। उत्तर भारत एवं दक्षिण भारत के खान पान में काफ़ी अंतर है। समुद्र तट के निकट रहने वाले लोग चावल एवं मछली अधिक खाते हैं। इसी प्रकार पहाड़ों में रहने वाले अधिकांश लोग मांसाहारी हैं। मुसलमानों में महिलाएँ पर्दा करती हैं तथा बाहर निकलने पर बुर्के का प्रयोग करती रही हैं। यह प्रथा आज भी अनेक मुस्लिम परिवारों में स्पष्ट रूप से देखी जा सकती है। पर्दा प्रथा के कारण मुस्लिम परिवारों में शिक्षा का प्रचार व प्रसार कम हुआ है, जिसके परिणामस्वरूप वे अन्य धार्मिक संप्रदायों से शिक्षा की दृष्टि से पिछड़े हुए हैं। हिंदू महिलाओं में पर्दा प्रथा समाप्त प्रायः हो चुकी है। पश्चिमीकरण एवं आधुनिकीकरण की प्रक्रियाओं का प्रभाव मुस्लिम महिलाओं की तुलना में हिंदू महिलाओं पर अधिक पड़ा है। धार्मिक मान्यताएँ जीवन के प्रति दृष्टिकोण तथा विश्व दृष्टि को भी प्रभावित करती हैं। उदाहरण के लिए सीमित परिवार एवं परिवार नियोजन हिंदुओं और ईसाइयों में अधिक सफल रहा है तथा मुस्लिम परिवार अभी भी परिवार नियोजन के प्रति सचेत नहीं है। वैवाहिक मान्यताओं में अंतर के कारण ईसाइयों में लिंग अनुपात सर्वाधिक है, जबकि सिखों एवं हिंदुओं में वह निरंतर कम होता जा रहा है। सिखों में निरंतर कम होता लिंगानुपात चिंता का विषय बना हुआ है। बौद्ध एवं जैन धर्म के अनुयायियों में लिंगानुपात राष्ट्रीय अनुपात से अधिक है। इसी प्रकार धर्म के आधार पर जन्म दर से भी स्पष्ट रूप से अंतर पाया जाता है। मुसलमानों में जन्म दर अधिक है, जिसके कारण अन्य धर्मों की तुलना में मुस्लिम जनसंख्या में वृद्धि की दर अधिक है। अनेक विद्वान धार्मिक मान्यताओं को ही मुसलमानों के पिछड़ेपन का कारण मानते हैं। भारत की अनेक जनजातियों में जन्म दर बहुत कम है तथा उनकी जनसंख्या में चिंताजनक ह्रास हो रहा है। सांस्कृतिक एवं व्यवहारिक प्रतिमानों में पाई जाने वाली विविधता समय समय पर सामाजिक व्यवस्था में धार्मिक संघर्ष की स्थिति भी पैदा करती रही है। आज के भारत में धार्मिक आधार पर सांप्रदायिकता की समस्या सबसे प्रमुख है। पंजाब में तो यह यह पृथकवादिता उग्र रूप धारण कर चुकी है। खेद की बात यह है कि सांप्रदायिक दंगे या आंदोलन ज़्यादातर धर्म के सिद्धांतों, पूजन विधियों या देवी देवताओं को लेकर नहीं होते, वरन राजकीय सेवा में अधिक प्रतिनिधित्व या किसी पुरानी इमारत पर कब्जे को लेकर हो जाते हैं। सांप्रदायिकतावादी प्रायः यह महसूस करते हैं कि उनका शोषण व उत्पीड़न हो रहा है अथवा इन्हें किसी अधिकार से वंचित किया जा रहा है, चाहे यह बात यथार्थ हो या ना हो। यहाँ हम दादा भाई नौरोजी के शब्दों का स्मरण दिलाना चाहते हैं कि हमें संकुचित धार्मिक दायरों से ऊपर उठकर व्यापक दृष्टि से देखना चाहिए। उन्होंने कहा था कि चाहे मैं हिंदू हूँ, मुसलमान हूँ, पारसी हूँ, ईसाई हूँ या अन्य किसी धार्मिक विश्वास का हूँ, इन सबसे ऊपर मैं एक भारतीय हूँ। इस भावना के अभाव में सदियों से चली आ रही सांस्कृतिक एकता खतरे में पड़ जाएगी। सांस्कृतिक एवं व्यवहारिक प्रतिमानों में विविधता भारतीय समाज के अध्ययन हेतु बहुलवादी दृष्टिकोण अपनाना अनिवार्य बना देती है। बहुलवाद एक ऐसा सिद्धांत है जिसके अनुसार समाज के विभिन्न समूहों के बीच शक्ति विपरीत रहती है। बहुलवाद वह विचारधारा है जिसकी यह मान्यता है कि समाज में विद्यमान विभिन्न समूहों के हित अलग अलग हो सकते हैं, अतः समाज की व्यवस्था इस प्रकार की होनी चाहिए कि समाज के सभी विविध समूहों को अपने हितों की प्राप्ति की स्वतंत्रता हो और उसके लिए उन्हें उन्हें उचित अवसर उपलब्ध हों। यही कारण है कि आधुनिक समाजों हितों में प्रतियोगी तत्वों का समावेश हो जाता है और कोई भी समूह दूसरे समूह की प्रभुता स्वीकार करने के लिए तत्पर नहीं होता। इसलिए विभिन्न समूहों के बीच अंतःक्रियाओं का स्वरूप अधिकांशतः और वस्तुतः सौदेबाजी और समझौते को हो जाता है। यह बहुलवादी दृष्टिकोण भारतीय समाज में विद्यमान धार्मिक समूहों पर पूरी तरह से लागू होता है। प्रजातांत्रिक प्रतियोगी राजनीति ने धार्मिक बहुलवाद को और भी अधिक सक्रिय बना दिया है। भारतीय समाज में अल्पसंख्यक शब्द का प्रयोग धार्मिक दृष्टि से अल्प जनसंख्या वाले संप्रदायों के लोगों के लिए किया जाता है।